मैं काफ़ी दिनों बाद गांव आया हूँ, मैं कहीं गया हुआ था काम से, और यहाँ बारिश का मौसम हो रखा है और यहाँ के जो आस हरियाली हो रखा है काफ़ी ज़्यादा। और यहाँ पे कौन है? ओ भाई रुकियो, सुनियो, ओए कौन है? ओए एक मिनट रुक, सुन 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 सुन, ओए यहाँ पे क्या कर रहा है? क्या कर क्या कर क्या रहा है साले? तू लोग को समझाता हूँ, तू लोग को समझाता हूँ, फिर भी आता है यहाँ पे। ओए ओए क्या समझ रखा है तू लोगों ने? हाँ, यहाँ पे शिकार करने के लिए आए हुए थे। यहाँ दो चार लोग हैं, इनमें से एक को मैंने पकड़ लिया है और भी लोग इधर उधर घूम रहे हैं। यहाँ पे पक्षी है, देख सकते हो, यहाँ ये कौवे हैं और भी जगह पे यहाँ पे जंगल कुछ ज़्यादा ही अच्छा है तो यहाँ पे बहुत सारे जानवर रहते हैं। तो ये लोग यहाँ पे हंटिंग करने के लिए आ जाते हैं। इन लोगों को अभी जब मैं उस बंदे को पकड़ा था तो पूछताछ करने के बाद उसने बताया यहाँ पे कुछ porcupines के मांद है जो वाकई में काफ़ी सारे हैं। यहाँ से उन लोगों ने porcupines पकड़ के ले गए थे, तो उनमें से एक को मार दिया था उन्होंने, और जो एक बच रहा है उसकी तलाश है उन लोगों को, उसे भी जिससे वो लोग मार पाए। और यहाँ पे चारों ओर जितने भी मांद हैं सारे मांद को बंद करके ये मात्र दो मांद चालू रखते हैं। यहाँ देखिए चारों ओर इसका पानी का, ये देखिए मांद काफ़ी गहरा होता है इनका porcupines का। ये मांद चालू है जिससे कि इनमें से एक में से ये लोग निकले और वो मार दें, और बाकियों को बंद करके ये लोग पानी डालते हैं। यहाँ पे चारों और ऐसे ही मांद को बंद कर रखा है। यहाँ पे भी देखो एक मांद ये भी रहा, ये देख सकते हो आप, एक और ये मांद, मांद के अंदर आप देख सकते हो पूरे पानी भर रखा था इन लोगों ने। चारों ओर ऐसा ही सीन है पूरे में। ये काम ये लोग अकेले नहीं करते हैं, यहाँ के आसपास के जो लोग होते हैं यहाँ का खबर देते हैं वो लोग, जो यहाँ पे कोई मांद है, जैसे मान लो ये मांद हमने किसी को बता देंगे तो वो क्या करेगा, जाके आगे बताएगा शिकारियों को। और जब अरे मांद में गिर जाता मैं, जब शिकारी जब शिकार करते हैं तो उनमें से मीट वो भी शेयर करते हैं, या फिर वो कहीं भी सेल करेंगे तो आगे वो भी लेंगे। उस लालच में वो लोग ये मांद को शिकारी तक खबर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो जो भी पानी वानी का व्यवस्था हो यहाँ के लोकल लोग करते हैं, और फिर वो हंट करके आपस में मार्केट में बेचते हैं। उसके कांटे अलग दामों में, उसे एक अलग दामों में बेचा जाता है मीट के लिए। तो इस तरीके से यहाँ पे शिकार चल रहा है। उनमें से एक बंदे को मैंने पकड़ा है और उस बंदे उस बंदे से मैंने पूछताछ किया था, तो ये सारी चीज़ें उसी ने बताया है मुझे।
और ये घटना कल की है और आज ये दोबारा से राउंड मार रहे हैं क्योंकि वो अकेला हो गया है और वो चारों ओर भटक रहा है तो उस वजह से वो लोग अलग अलग एरियाज़ में चारों ओर इस एरिया में फैल के वो लोग ढूंढ रहे हैं, जिससे कि मिल जाए तो दोबारा उसे भी मार के वो लोग मार्केट में बेच सके। तो ये कहानी है। कोई ये लोग ऐसे नहीं है जो भूखे नंगे हो और इनके खाने के लिए कुछ नहीं है तो शिकार करके खा रहे हैं। कोई ये आदिवासी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। ये लोग ज़्यादा प्रॉफिट पाने के लिए ये लोग जानवरों का हंट करते हैं और फिर उन्हें बेचते हैं। इस तरीके से यहाँ पे चल रहा है।